हेलो गाइज, आज सुबह की सुरुवात एक गुड न्यूस के साथ में SBI कलर्क में निकले हैं बंपर भड़ती, पांच जार से भी उपर वेकेंसी SBI कलर्क में निकली हैं, सो जानते हैं इसके विशे में के क्वालिफिकिशन क्या है, इस स्टार्टिंग डेट क्या है, फॉर्म कपसे आप सुरू कर सकते हैं भड़ने, सिलेबस क्या रहेगा और स्टेट वाइज विगेंसी किसनी कितनी हैं इसके अंदर उसको जा लेते हैं। और एक साथ इसाथ बच्चों आपको सला भी दूँगा जो भी स्टनों के स्पारेंट हैं वो इस फॉर्म को जुरूर भरे। पहले हैं अगर आपको एकजाम इस टनों से पहले हो जाता है, तो आपको रिज'निंग करने कहा पुछल जाएगा क्योंकि इस बाहर उक्जाम में थोड़ा सा बेंक्टिंग लेवल का रिजिंग रहा था जिस से के आपको बेंक्टिंग लेवल जिसने आपको 2019 में परसान किया था ओकी गाइस सो यहाँ पर यह फॉर्म भर सकते हैं एससी वाले बच्चे भी लेकिन इस्टन वाले बच्चे मेरी रहे में इसको जरूर भरें बिल्कुल भी कमी ना छोड़ें इस फॉर्म को भरने में ओकी गाइस चलते हैं आपको लेकर नोटिफिकेशन पर नोटिफिकेशन क्या कह रहा है गाइस जो भी निकला है इसका है सब्सक्राइब यह रहापके सामने ओफिशल नोटिफिकेशन एस बियाई का रिकूट्मेंट ऑफ जूनियर एसोसियेट कस्टूमर सपोर्ट एंड सेल्स चली कुछ किसी विराजे से जहां पो लग रहा है कि वेकेंसी जादा है आप महां आराम से फॉर्म को फिल कर सकते हैं ओकी कई तो यहां पर यह तो रहा पूरा पूरा वेकेंसी डिटेल आपके सामने अब हम लोग बात करें यहां पर eligibility criteria तो यहाँ पर कह रहा है कि age limit जो रखी है इनुने as on 14 2021 तक यानि कि 1 April 2021 तक वेखती की age not below 20 years and not above 28 years तेकि साथ यहाँ पर इनुने जो है relaxation भी दिया है SST को 5 years का OBC को 3 years का PWD General EWS में 10 years का तो यहाँ पर इनुने कहीं सरलोगों को जो है relaxation दिया है जो जिसका डेकी लिए माता हूँ अपना चेक कर रहे है relaxation और गाइस यहाँ पर साथ ही साथ यह academic qualification के अगर मैं बात करूँ सो कोई भी graduate रेखती जिसने भी graduation किया है किसी भी तरह से like BA किया है BST किया है BBA किया है कोई भी bachelor degree अगर आपने की है किसी भी university से की है तो आप इस form को भनने में eligible हैं कोई minimum marks requirement नहीं है यहाँ पर आप कोई भी इस form को भर सकता है बच्चो यहाँ और जो important चीज़ें उन पर हम लोग discuss कर लें अगर तो यहाँ important चीज़ें हैं हमारे सामने selection process की बात करें अगर हम लोग और कुछ खास यहाँ पर नहीं है बताने के लिए selection process की अगर हम बात करूँ तो यहाँ पर exam होना आपका दो पार्ट में phase 1 pre exams और phase 2 main exam phase 1 pre exams जो आपको होना है वो 100 marks का होना है इसमें इंग्लिस रहेगी आपके 30 questions numerical ability याईनी के math रहेगी 35 questions और 35 marks के रहेंगे total आपको एगंटा मिलना है इसमें और यहाँ पर आपका negative marks भी रहेगा 1 fourth का अगर आप लोग wrong answer करते हैं तो one fourth की negative marking भी इसकंदर रहेगी मेंस exam में general और finance awareness आपका add हो जाएगा बाकी सब कुछ एक चीज़ और जिन्होंने भी कुछ साफ के लिए कर दी है कि प्री एक जून के आसपास है जून के आसपास आपका हो जाएगा यह इसके बारे में और भी कुछ information जो मुझे आपको देनी वह देख लेजाएगा जहां से यहां पर पूरी जानकारे ले लेजाएगा तब ही फॉर्म बढ़िएगा पेस्केल दियावा यहां पे 17,900,000 यह पूरा पूरा पेस्केल खेर तो बात की बात है बच्चो अब जो फिलाल यह है कि जो भी लग जाए किसी तरह से यह सब चीज़े तो एक्जाम के दुराण आपको पता चली जाती है बच्चो यहां पर एप्रिकेशन फी कि अगर मैं बात करूं तो जो सब्सक्राइब के लिए यह 750 रुपीज का चार्ज रखा गया है आपके फॉर्म को बढ़ने के लिए तो एक मिनिमुम आजकर चली रहा है सबी एक्जाम में इसके विशे में तो खैर ज्यादा बात क्या करें गवर्मेंट ने सब एक्जाम में इतनी ज्यादा फीस कर दी है कि काफी ज्यादा मुस्क्र हो रहा है बच्चों के लिए फॉर्म को भर पाना लेकि कोई बाजने बच्चों आप फॉर्म भरिएगा किसी भी प्रकार से पीछे मत अड़िएगा यहां कुछ और इंपोर्टेंट नोटिफिकेशन है अगर इसके अंदर तो मैं आपको क्लिए कर दूँ यहां पर एक्जाम सेंटर्स दिये वह हैं यानि कि आप कोई भी एक्जाम सेंटर्स अपने आज पास का चूज कर सकते हैं जो भी आपको लग रहा हो अपने 40 किलोमेटर की रेंज में आपको जो भी एक्जाम सेंटर नजदिक लगे आप उसे भर सकते हैं बच्चों और एक और बाकी सबको depend करता है बैंक पर यानि किस तरह से अपना परफोर्मा जारी करता है वह फाइनल डिसीजन उसी के हाथ में हैं तो यहां यह पूरों का पूरा वेकेंसी डिटेल्स आपके सामने हैं फॉर्म भरते समय पहरे डिटेल्स जान लें उसके बाद में फॉर्म भरें आप कहीं पर बच्चे पिदाउट एनी इन्फॉमिशन फॉर्म को भर देते हैं फिर बाद में उनको पस्ताव होता है कि मेरी फोटो पर सिगनेचर था डेट था यह था यह मतलब सब कुछ आप लो लें अपनी फॉर्म को भरने की और तब जाकर के एक्जाम का यह फॉर्म भरने जाएं तो भर देजेगा फॉर्म सभी बच्चे देरिया मत किजएगा यह आपको जुन लुटेप स्क्राइब दिखाई दे रहा है आप इसे डाउलोड कर सकते हैं जाकर कि गूगल से भी ओके गाइस तो गुडबाए वे नाइस दे